Ladies and gentlemen, boys and girls, मैं आपके साथ एक घुटने में कष्ट रहता है, आपको लगता है कि कष्ट है, बहुत ही दिक्कत रहता है, सर्में एक्सराइज कैसे करूँ और करूँ, तो किस तर से करूँ कि मुझे एक्सराइज करने से घुटने में रिल्प मिले, आप तो बोलते हैं कि घुटने में एक्सराइज करेंगे, तो लॉंघ टर्म में रिल्प में एक्सराइज करेंगे, ज़नम कई देखा है, सर कितना दिन कादमी जियेगा, लिख तुरन्त आराम चाहिए, तुरन्त अगर आपको आराम चाहिए, गुछ ऐसा एक्सराइज तो मैं आपको बताने जा रहा हूं इस्ट्रेचिंग एक्सराइज बहुत ही यूजपु एक्सराइज है इससे आपकी मान्स पेस होगी और रिलाक्स होने से आपको घुटने की तकलीफ में बहुत ज्यादा गलेत में तो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं जो आपकी गुटने के तकलीफ में राम बांटी जैसा काम करेगा अंकर हमारे वीडियो से जुड़े रहेगा और आपको अच्छा लएगा तो इसको लाइक भी करिएगा सब्स्क्राइब करिएगा हमारे चैनल को मैं एक्सराइज बताने वाला हूं ज अगर आपको यह करने से आपको घस्ट हो रहा है तो बहुत जबर्जस्ती नहीं करना है लेकिन आराम से प्याव से करना है थोड़ा सा जोड लगाना है अगर आप किसी भी स्ट्रेज में हैं अगर आप ऐसा करेंगे आपको एक स्ट्रेच फिलोगा आपकी मान स्पेशियों में आपको खास करके आगे की मांस्पेशियों में जगर आप नीचे कर रहे हैं और एक पोजेटिव एनार्टी का संचार आपको महशूस होगा अब यह करते हुए और यह मसल्स जो आगे की हैं रिलाक्स हो रहा है इसको थोड़ा देर होल्ड करके रखना है फिर इसको ठीला करना है उसी तरह से चाहें तो आप फिर से भी रिपीट कर सकते हैं फिर से इसको दबाई नीचे की तरफ नीचे की तरफ मांस्पेशियों केवल लबडाने की जैसा कोशिश करना है चोड़ा करने कोशिश करना है ताकि मांस्पेशियों में तान पड़े जो बरसों से जबड़ी हुई मांस्पेशियां है बरसों से जांपड़ी हुई मांस्पेशियां है उसमें आपको लगे गा कि उसको एक रिलेक्सेशन एक तो यह तो नीचे करके आपने उपर की मांस्पेश्यों को स्ट्रेच किया आप कीवल स्ट्रेचिंग एक्सराइज करें आपको इमेडियेट रिक मिलेगा और मुझे आसा है कि आपको एक पूरा वीडियो पशंद आया होगा अगर आपको पशंद आया तो हमारे चैनल को सब् ह। हुआ हुआए तो